अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती है सब खैरियत से होंगे, बहुत खुश होंगे। तो आज हम बनाएंगे मटर पुलाव, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इजी रेसिपी के साथ हम इसे बिल्कुल ढाबा स्टाइल बनाएंगे। लाजमी आप लोग इस रेसिपी को बिल्कुल इसी तरीके से ट्राई करिएगा। I hope आपको ये मेरे इजी वीजी हरी मटर का पुलाव पसंद आएगा। इसे बनाना बहुत ही आसान है। आइए देखिए मैंने इसे कैसे बनाया है। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक गिलास चावल लिए हैं, दो मीडियम साइज़ की मैंने यहाँ पे प्याज, तीन कप मैंने यहाँ पे हरे मटर लिए हैं, दो टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट, दो टीस्पून ज़ीरा, बे लीफ तीन से चार काजू और दो ग्रीन चिली लिए हैं और सारे मैंने यहाँ पे गरम मसाले लिए हैं और इसको मैंने ना पीली मिर्ची के साथ बनाया है। और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बिल्कुल कम और ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको कुकर में बनाया है। कुकर में मैंने यहाँ पे दो टेबल स्पून ऑयल डाला है और ऑयल डालने के बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच घी डाला है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, मगर आप इसको डालेंगे ना तो आपका जो पुलाव का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। घी और तेल को मिला लें और आपका जो घी और तेल अच्छे से गर्म हो जाए। फिर इसके बाद आप इसमें कटी हुई प्याज को डाल दें। प्याज को आप लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे तरीके से भूनें। हल्की सी लाइट गोल्डन ब्राउन करनी है, ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करनी है हमें प्याज को। और थोड़ी सी प्याज हम इसमें से निकाल लेंगे तो थोड़ी सी गार्निशिंग के लिए। फिर उसके बाद ज़ीरा, काजू और सारे खड़े गरम मसाले मैंने यहाँ पे लिए हैं। अच्छे से एक दो मिनट के लिए आप इसको फ्राई कर लें और फिर उसमें मैंने यहाँ पे दो हरी मिर्चें डाली हैं। फिर उसके बाद जिंजर गार्लिक का पेस्ट और पीली मिर्ची को डाल के आप इसको अच्छी तरीके से भून लें। अगर आपको मसाला चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। फिर उसके बाद आप मसाले में अपने हरे मटर को डालें। मटर डालने के बाद आप इसको तीन से चार मिनट तक और अच्छी तरीके से भूनें। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे सिंपल राइस लिए हैं। एक ग्लास मैंने यहाँ पे राइस लिए हैं। इसको भी डाल के आप अच्छे तरीके से मसाले में चावल को मिला दें। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे ना एक ग्लास चावल लिए थे, तो उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे सवा ग्लास पानी लिया है, यानी एक ग्लास पानी भर के और आधे से आधा थोड़ा सा और पानी। और फिर उसके बाद आप इसमें नमक डाल दें। नमक आप टेस्ट कर लें और इसके बाद आप नमक को टेस्ट भी कर सकते हैं। नमक की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बिल्कुल और कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें मैंने यहाँ पे एक उबाल आने तक इसको इसमें विसल नहीं लगाई है। अब हमारे चावलों में उबाल होने के बाद यहाँ पे मैंने इसका ढक्कन लगा दिया है। इसमें सिर्फ मैं दो सीटी लगाऊंगी और हमारे चावल बनके रेडी हो जाएंगे। और ये आ गई हमारी दो सीटी। सीटी को आप पहले से ना निकालें, वरना आपके चावल गीले लगेंगे और कच्चे भी रह जाएंगे। अब आप चेक कर सकते हैं कि आपके चावल गले हैं कि नहीं।
हमारे चावल एकदम बन के रेडी हो चुके हैं। अब आप इसे सर्व करें। इसे आप दही के साथ, रायते के साथ, चटनी के साथ, किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। अगर आप इस पुलाव को प्लेन में खाएंगे ना तो आपको किसी दही या अचार की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चावलों में ऑलरेडी इतना ज़्यादा फ्लेवर है। और आप इसको गार्निश करें अपने मन चाहे तरीके से। यहाँ पे हमने जो प्याज फ्राई की थी, जो बचा के रखी थी, उसको मैंने यहाँ पे डेकोर किया, थोड़ा सा धनिया पत्ती। तो ज़रूर ट्राई करिएगा इस हरी मटर के पुलाव को। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इजी रेसिपी है। I hope आपको ये मेरी इजी वीजी मटर पुलाव की रेसिपी पसंद आई होगी। लाजमी आप लोग इसे ट्राई करिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। हाजिर होती हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज़।